आज एक अलग तरह का संयोग का दिन है। हम सभी अंग्रेजी कैलेंडर के अनुसार नववर्ष की शुरुआत करने जा रहे हैं और साथ ही भगवान श्री हरि विष्णु को समर्पित सबसे बड़ा दिन एकादशी, वो भी पुत्रदा एकादशी। साल भर में यह एकादशी अपने आप में सबसे बड़ी एकादशी के रूप में जानी जाती है और भगवान शिव जो हमारे आराध्य हैं, उनके दिन से हमारे साल की शुरुआत हो रही है, तो क्यों ना पूरे साल को सुखमय बनाया जाए, निर्मल बनाया जाए और श्री हरि विष्णु भगवान शिव के अद्भुत मिलन के दिन को, हरिहर मिलन के दिन को हम सभी जो हमारे पास है, अगर वही वस्तु हम महादेव को सही विधि से समर्पित कर दें शाम के समय में, तो जीवन की सभी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी और समय बदलते देर नहीं लगेगी। जय श्री राधे, हर हर महादेव, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। कैसे हैं आप सब? आज है एकादशी का दिन, अपने आप में अद्भुत दिन है। शाम के समय पर महादेव और श्री हरि विष्णु के मंदिर में यह चीज़ें, आपके पास इन चीज़ों में से घर में कुछ ना कुछ आवश्यक रूप से होगा, जरूर से चढ़ा दीजिएगा। गुरुदेव ने अपनी कथा के माध्यम से हम सभी को बताया है कि भगवान शिव को क्या-क्या प्रिय वस्तुएं होती हैं। तो सभी के वस्तु में, घर में सभी वस्तुएं तो नहीं होती, परंतु कुछ वस्तुएं जरूर से मौजूद होती हैं। जैसे कि आपके घर पर रुद्राक्ष तो जरूर से होगा। अगर रुद्राक्ष है तो उसका जल, जैसे कि रुद्राक्ष को उसके अंदर डाल दिया और उसे जल में भिगोकर उसका जल महादेव को समर्पित कर देते हैं, तो यह सभी दुखों का नाश कर देता है और मनोकामना पूर्ण कर देता है। आप सोच रहे होंगे शाम को क्या महादेव को जल समर्पित होता है? हाँ जी, अगर आपके घर के मंदिर में भी आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। महादेव को चार पहर में जल स्नान कराया जाता है, तो आज के दिन आप सभी सुबह के समय में महादेव का रुद्र अभिषेक नहीं कर पाए हैं, अर्थात रुद्र के जल से, अर्थात रुद्राक्ष के जल से अभिषेक नहीं करा पाए हैं, तो शाम के समय में जरूर से करा दीजिए। श्री हरि विष्णु को आवश्यक रूप से आज के दिन तुलसी जरूर चढ़ाइएगा। गुरुदेव ने हमेशा हमारी कथा में माध्यम से बता रखा है, घर के मंदिर में ही, मैं यह नहीं कह रही हूँ आप कहीं बाहर मंदिर में जाइए, कहीं विशेष पूजा आराधना कीजिए, आपके घर के शिवलिंग है वहीं पर आप विधि विधान से यह कार्य कर सकते हैं। शाम के समय में पूर्ण रूप से अपने ऊपर जल के छींटे डालते हुए जो भी आपके इष्ट हैं, आप महादेव को अपना इष्ट मानते हैं या राधा कृष्ण श्री हरि विष्णु को अपना इष्ट मानते हैं, हाथ जोड़कर प्रार्थना करें कि हे प्रभु हमारी मनोकामना पूर्ण करें, हम इस कारण से आपका पूर्ण विधि विधान से पूजन नहीं कर सकते हैं, जिस विधि से कर रहे हैं उस विधि से आप मान्य करें। श्री हरि विष्णु भगवान शिव की संयुक्त रूप से पूजा करें, एक साथ जो है दोनों को पाटे में बिछाकर, चौकी में बिठाकर पूजा करने का प्रयास करें। अब आपके पास श्री हरि विष्णु के लिए कुछ भी नहीं है, भगवान शिव के लिए, दोनों के लिए एक जोत जला दीजिए, सच्चे भाव सच्चे मन से समर्पित कर दीजिए, गोल बत्ती लगा दीजिए उसमें, और साथ ही निरंतर ओम नमो भगवते वासुदेवाय या श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का मंत्र जरूर से बोलिएगा। यह दोनों मंत्र अपने आप में अद्भुत हैं। अब आपने सबसे पहले अभिषेक इत्यादि करा दिया महादेव या श्री हरि विष्णु की प्रतिमा फोटो है तो उनके ऊपर जल के छींटे डाल दिए। महादेव के ऊपर अपने मन की बात कहते हुए जैसे मैंने बताया, आप सभी अगर रुद्राक्ष मिश्रित जल से अभिषेक करा देते हैं तो आप जीवन में सब कुछ पा सकते हैं जिसकी आप इच्छा रखते हैं। इसके बाद श्री हरि विष्णु को कुछ भी नहीं कर सके तो आवश्यक रूप से जो आपके पास माखन मिश्री है, सामान्य मिश्री है या गुड़ है, जो भी आपके पास है, जैसा भी है, उसमें तुलसी दल रखकर जरूर से भगवान को भोग लगा दीजिएगा। और एक जो है दीपक है वह जरूर से आज अखंड दीप अलग अलग लगा सके तो अति उत्तम है, नहीं तो दोनों के नाम का एक ही दीपक अपने घर के मंदिर में या श्री हरि विष्णु भगवान शिव के मंदिर में लगा दीजिए। इसके बाद अगर आपके पास बेलपत्र है महादेव को तो ज़रूर से समर्पित कर दीजिए। आंख, धतूरा इत्यादि समर्पित कर देते हैं तो कहना ही क्या, बहुत अधिक शुभ फलों की आपको प्राप्ति होनी ही है। इसके साथ ही अगर घर में चंदन मौजूद है तो श्री हरि विष्णु को चंदन लगा दीजिए, श्री हरि विष्णु को त्रिपुंड बना दीजिए। यह दोनों देवी देवताओं को अत्यधिक प्रिय है। मेरे कहने का अर्थ है कि अपने मन की बात कहते हुए कि हे प्रभु मेरे मन में ये कामना है, इन वस्तुओं में से कुछ भी वस्तुएं जो भी आपके पास मौजूद हैं, सरलतम विधि से पूजा पाठ को बहुत कठिन बनाते हैं तो कठिन हो जाती है, बहुत सरल सरलतम विधि से करते हैं तो वह सरल हो जाती है। तो दोनों देवी देवताओं को विधि विधान से चंदन जरूर से आज के दिन लगाइएगा। केसर चंदन हो, रक्त चंदन हो, जो आपके पास चंदन हो वही आप लगा दीजिए। इसके बाद जो है आज के दिन अगर आप भगवान शिव को सफ़ेद पुष्पों से शाम के समय श्रृंगार करते हैं तो आपकी मनोकामना तत्काल पूर्ण होती है। 108 श्री हरि विष्णु को भी प्रिय है, भगवान शिव को भी अत्यधिक प्रिय है। आपने देखा होगा जब भी माला जाप करते हैं तो 108 की संख्या होती है। तो आज के दिन श्री हरि विष्णु को भी सफ़ेद पुष्प या पीले रंग के पुष्प 108 समर्पित कर देते हैं। 108 कहने का तो है, परंतु नहीं हो पाए तो जितने हैं सच्चे भाव सच्चे मन से उन्हें आज शाम के समय से पूर्ण श्रृंगार कीजिएगा। बहुत विधि विधान से श्रृंगार करने का कोशिश किए, जैसे कि मैंने कहा मंदिर में भी कर सकते हैं, घर में भी कर सकते हैं। भगवान शिव का आज जो है आप सभी सब कार्य हो जाए, पूरी विधि विधान से पूजा हो जाए तो सफ़ेद पुष्प और श्री हरि विष्णु को पीले रंग के पुष्प ना हो तो दोनों को आप एक जैसे पुष्प जरूर से। इसके साथ ही भगवान से क्षमा प्रार्थी हो जाए कि प्रभु हम तो इतना ही कर सकते हैं। कहने का अर्थ है आप इन वस्तुओं में से देखिए, वस्तुएं तो कई सारी हैं, जितना भगवान की माया है उन्हीं के द्वारा हुआ दिया हमारे पास सब कुछ है, जितना समर्पित करते हैं उतना फल प्राप्त होते हैं, प्राप्त करते हैं। परंतु नहीं होने की स्थिति में आपके पास जो है जैसा है उसी रूप में आप समर्पित कर सकते हैं। बस सच्चा भाव, सच्चा मन और क्षमा याचना करते हुए मात्र एक दीपक और जो मैंने वस्तुएं बता रखी हैं वही अगर आप भगवान को समर्पित कर देते हैं तो आप ज़रूर कुछ ना कुछ फल प्राप्त करेंगे। जैसे कि मात्र तुलसी से भी भगवान श्री हरि विष्णु प्रसन्न हो जाते हैं। ठीक उसी विधि से मात्र जल का अभिषेक करने से, सफ़ेद पुष्प चढ़ा देने से भगवान शिव प्रसन्न हो जाते हैं। आंख धतूरा मिल जाए तो कहना ही क्या, अगर उनका मंत्र बोल दिया जाए तो भगवान शिव साक्षात प्रसन्न होते हैं और जीवन के सभी मंत्र जो है मनोकामना पूर्ण करते हैं। आज विशेष रूप से शाम के समय पर जितना संभव हो ओम नमो भगवते वासुदेवाय, जो कि श्री हरि विष्णु का प्रिय मंत्र है, उनके सामने एक माला कुछ भी नहीं कर सके तो जरूर फेरने का प्रयास करें। और साथ ही भगवान शिव को भी जरूर श्री श्री शिवाय नमस्तुभ्यम किसी भी अवस्था में किसी भी रूप में आप बोल सकते हैं। तो कोशिश कीजिएगा इनमें से कुछ कार्य जरूर करें। हर हर महादेव, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।